हलो एंड वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल सेंसोफ स्मार्ट शॉप मैं हूँ आपका होस संदीब तिर्गाल और दोस्तों आज की वीडियो हम एक बेसिक लेप्टॉप के उपर बनाने जा रहे हैं अगर आपको एक बेसिक लेप्टॉप चाहिए जिससे आप इंटरनेट टाइपिंग और यू कैन से एकाउंटिंग का काम कर सकें तो उसके लिए यह बेस्ट प्रिंटर है यह 30,000 के अंदर इसका प्राइस है और बहुत ही बड़ीया लेप्टॉप है तो चलिए दोस्तों मॉडल नंबर है HP-15S-DU-1052DU यह इसका मॉडल नंबर है और इसका प्राइस जो है वो 30,000 के अंदर है अगर आपको इस लेप्टॉप के बारे में जानना है तो प्लीज मेरे वीडियो को लास तक ज़रूर देखें और साथ में अगर आपने मेरे चैनल को भी तक सब्सक्र कर लें नीचे सब्सक्राइब बट्ल है उसको प्रेस कर लें और बैल आइकोन को प्रेस कर लें तो चलिए दोस्तों शुरू करते है तो दोस्तों देखिए यह है HP-15S-DU-1052TU की स्पेसिफिकेशन इसमें आपको मिल जाता है इंटेल का पेंटियम गोल्ड प्रोसेसर 6405U ठीक है और 1TB की इसमें मिल जाती है आपको हाड ड्राइव इसमें आपको ऑप्टिकल ड्राइव नहीं मिलेगी और विंडोस 10 ओरिजिनल के साथ में आता है इसमें आपको 3Cell की 41WH की बैटरी मिल जाती है और 4GB की RAM मिल जाती है DDR4 और इसमें आपको मिलता है 15.6 इंच क HD LED डिस्पले जो की 220 Nits का है अब आएए इसका box खुल के हम देखते हैं कि इसमें हमें और क्या-क्या मिल जाता है तो यह है हमारा final laptop जो हमने unbox कर लिया है और इसके साथ में हमें एक charger मिल जाता और एक मिल जाती है हमें इसकी power cable तो power cable और charger को हम साइट पे रख देते हैं और मै पहले आपको इसका look दिखा दूँ तो अगर आप उपर से देखें तो इसमें textured surface आपको देखने को मिलेगा जो की देखने में काफी बढ़िया लगती है तो अगर हम इसको खोल के देखें तो अंदर से कुछ हमें ऐसा जो है दिखने को मिलेगा इसमें जो screen है वो आपको anti glare नहीं मिलती है तो वो एक drawback है और लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो अंदर भी इसमें textured finish दी हुई है जो की देखने में काफी अच्छी लग रही है शांदार लग रही है इसमें आपको numeric keys अलग से मिल जाती है जो की अच्छी चीज है औ और generally अभी सभी laptop में numeric keys के साथ में laptop आ रहे हैं जो की separate numeric keys का जो है combination keyboard के उपर दिया गया है internal keyboard है और यहां पर आपको मिल जाता है power button तो site का आपको मैं connectivity दिखा देता हूँ यहां पर आपको मिल जाता है RJ45 jack साथ में मिल जाती है आपको HDMI connection के लिए HDMI port साथ में आपको मिल जाता है C type USB port और LED indicators ठीक है यहां पर आपको मिल जाता है headphone jack जो की आपके headphone को connectivity देगा front की अगर बात कर लें तो front में आपको कुछ नहीं कोई भी connectivity का option नहीं है और अगर हम दूसरे end की बात कर लें तो यहां पर आपको मिल जाता है card reader और card reader के साथ में आपको यहां पर दो USB ports मिल जाते हैं और साथ में मिल जाता आपको charging port तो यह इसका एक side looks है तो यहां पर आपको जो है वो hinge मिल जाती है जो काफी बड़ी है और यह back side से भी covered रहती है और यहां पर आपको जो है स्विकर्स मिल जाते हैं और की पैड जो है वो चिकलेट की पैड है टेच पैड की अगर बात कर लें तो काफी स्मूथ है और इसका जो सर्फेस है वो भी टेक्स्चर्ड सर्फेस है अंदर से भी टेच पैड का लफ्ट एंड राइट बटन्स काफी बड़े दिये गए हैं जो की comfortable है तो बैक साइड पे आपको एच्पी की बैजिंग मिल जाती है और सर्फेस इसका जो है वो टेक्च्चर्ड सर्फेस है मैं बिलकुल पास से दिखाने की कोशिश करता हूं ताकि आपको एक फील आ सके क इसका सर्फेस कहता होगा तो सर्फेस जो टेक्च्चर्ड फिनिश है वो मुझे काफी अच्छी लगी तो दोस्तों अगर मैं आपको बैक साइड से दिखाऊं तो इसमें आपको यहां पे वेंटिलेशन के लिए मेश मिल जाता है चिक है और यह विंडोस का ओरिजनल लोग इस लप्टॉप के साथ में दिया गया है विंडोस 10 ओरिजनल तो यह बैक साइड का कुछ ऐसा लूग आएगा दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को और फ्रेंड्स के साथ में शेयर जरूर करें और अगर आपको इस लैप्टॉप के बारे में और कोई जानकारी लेनी है या अपने नए वीडियो में किसी नए प्रोड़क्ट की जानकारी के साथ तब तक के लिए अपने होच संदीब रड़वाल को दीजे इचाजब थेंक यू सो मच सब्सक्राइब अवर यूट्यूब चैनल सेंसफ स्मार्ट शॉप For all the new videos, click on the bell icon so you get all the notifications.